Hello friends, good evening to all of you. स्वागत है आपका हमारे चैनल BTEUP Study Point में। और फ्रेंड बात करेंगे polytechnic के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड जो आपकी biology की क्लास चल रही है group E1 के स्टूडेंट के लिए, यहाँ पे जो कि आपका लेसन चल रहा था पादप कार्य की, जिसके अंतर्गत तो हम बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को देखते हुए आ रहे हैं। लगभग दोस्त यहाँ पे 500 क्वेश्चन का टारगेट है, एक चैप्टर से टोटल आपको 500 क्वेश्चन बताएंगे, ताकि दोस्त अगर आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कहीं से भी आता है, कहीं से कोई भी टॉपिक से आता है, तो आप उसे आसानी से सॉल्व कर सके। तो चलते हैं दोस्त क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। जितने भी नए स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, अभी तक दोस्त आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और हमारे प्रीवियस क्लासेस को आप जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्त आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले दोस्त मैंने चार लेसन ऑलरेडी कराया जा चुका है और उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों को कराया गया है। आज का दोस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पे एक एक क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से देखिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको सभी क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। और जो आपकी physics और केमिस्ट्री की क्लासेस हैं बहुत ही जल्द दोस्त यहाँ पे स्टार्ट होने वाली हैं। तो चलते हैं दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की ओर। तो दोस्त यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आज का, रात्रि में वृक्षों के नीचे सोने से मना किया जाता है। आपने दोस्त दैनिक जीवन में सुना होगा, देखा होगा, बहुत से लोग बोलते भी हैं कि रात में वृक्ष के नीचे नहीं सोना चाहिए। क्यों नहीं सोना चाहिए, इसका रीजन क्या है दोस्त? क्योंकि रात्रि के समय वृक्ष कार्बन डाइऑक्साइड अर्थात सी ओ टू छोड़ते हैं, इसलिए दोस्त यहाँ पे रात्रि में वृक्ष के नीचे नहीं सोना चाहिए। बात करेंगे दोस्त हम अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, कौन सा पादप हार्मोन बीजों को सुषुप्त अवस्था में रखता है तथा पत्तियों के विलगन में मुख्य भूमिका निभाता है? तो उसका क्या नाम है? उसका नाम है एब्सिसिक एसिड। क्या नाम है दोस्त? एब्सिसिक एसिड नाम है, जो कि विलगन में मुख्य भूमिका का कार्य करता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, फल पकाने वाला हार्मोन कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा गया है और ये ऑक्सीन क्या होते हैं ये भी आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा गया है। तो फल पकाने वाला जो हार्मोन होता है उसे हम क्या कहते हैं? इथिलीन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्त? इथिलीन करते हैं। आप सभी लोग एक एक क्वेश्चन को नोट डाउन जरूर करिएगा और जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे जुड़े हुए हैं, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक दोस्त मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन कर सकते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज भी कर सकते हैं, जिससे आपको पीडीएफ मिल सके। व्हाट्सअप नंबर भी दोस्त मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन चेकआउट करिए और वहां से दोस्त आप पीडीएफ आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे।
अगला क्वेश्चन है ऑक्सीन क्या होता है? तो ऑक्सीन जो होता है दोस्त वो आपका वृद्धि हार्मोन में उपयोग किया जाता है ऑक्सीन, ठीक है। अगले क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है जिब्रेलिन किससे पृथक किया जाता है? तो ये आपका एक कवक से पृथक किया जाता है जिब्रेलिन। इसके पहले क्लासेस में दोस्त हम आपको जिब्रेलिन के बारे में डिटेल से बताया था, एक एक पॉइंट वहां पे बताया था, और इससे दोस्त क्वेश्चन आपको बनते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, इसलिए आप एक एक चीज़ों को अच्छी तरीके से जानने की कोशिश करिएगा यहाँ पे। अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है अनाक्सी श्वसन में अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो अंतिम जो उत्पाद होता है उसका क्या नाम है? इथाइल अल्कोहल। अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो उसका जो अंतिम उत्पाद होता है कार्बन डाइऑक्साइड और जल एच टू ओ। अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है भूमि में अधिक गहराई पर बोए गए बीज प्रातः अंकुरित नहीं होते हैं, क्यों? क्योंकि दोस्त इनको वहाँ पे वायु की उपस्थिति नहीं होती है, उन्हें वायु नहीं मिलती पाती है, जिसके कारण वो बीज जो हैं वो अंकुरित नहीं होते हैं। आपने दोस्त दैनिक जीवन में प्रयोग किया होगा, या अगर आप खेती या देखते होंगे कि जो बीजें हैं वो भूमि के अधिक गहराई तक नहीं बोया जाता है, थोड़ा सा ही गहराई में ही बोया जाता है ताकि वो जल्द ही अंकुरित हो, ठीक है। इसके लिए क्या, क्यों? क्योंकि दोस्त वहाँ पे आपका वायु की नमी, नमी और वायु दोनों आपको मिल सके ताकि वो जल्द से जल्द अंकुरित हो सके। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो ग्लाइकोलिसिस का जो अंतिम उत्पाद होता है पायरुविक अम्ल। क्या होता है दोस्त? पायरुविक अम्ल होता है, जो कि ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद माना जाता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं, कौन एक पादप हार्मोन है? तो ऑक्सीन दोस्त जो है वो आपका एक पादप हार्मोन है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है कोशिका के भीतर श्वसन का केंद्र क्या होता है? तो उसका जो केंद्र होता है वो होता है माइटोकॉन्ड्रिया। क्या होता है दोस्त? माइटोकॉन्ड्रिया होता है। इसके रिलेटेड दोस्त कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्मेट नामक वैज्ञानिक ने 1890 ईस्वी में की थी। यह कोशिका द्रव्य में पाई जाने वाली महत्वपूर्ण संरचना है जिसका नाम माइटोकॉन्ड्रिया है। इसका आकार तथा आकृति परिवर्तनशील होती है, किसकी? माइटोकॉन्ड्रिया की। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है टू फोर माइनस डी क्या है? Very important question, two four minus D क्या है? ये आपका खरपतवार नाशी है। क्या है दोस्त? खरपतवार नाशी है, टू और फोर माइनस डी। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हाइड्रोपोनिक्स क्या है? तो हाइड्रोपोनिक्स क्या है? संतुलित जलीय पोषक माध्यम में पौधों का उत्पादन ही हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। अगले क्वेश्चन को दोस्त यहाँ पे देखते हैं, इंडोल एसिटिक अम्ल क्या है? इसमें बोल रहा है दोस्त आपका इंडोल एसिटिक अम्ल क्या है? तो जो ऑक्सीन है दोस्त वो आपका इंडोल एसिटिक अम्ल है। यहाँ पे दोस्त बात करते हैं ऑक्सीन। ऑक्सीन से रिलेटेड दोस्त यहाँ पे यानी है ऑक्सीन्स वे पदार्थ होते हैं जो प्ररोह की कोशिकाओं में दीर्घीकरण प्रक्रिया को प्रेरित करते हैं। इनमें इंडोल एसिटिक एसिड मुख्य है। ऑक्सीन की खोज बेंट साहब ने की थी। किसने दोस्त? बेंट साहब ने ऑक्सीन की खोज की थी। ऑक्सीन का जो मुख्य कार्य होता है कि कोशिकाओं की लंबाई में वृद्धि करना और ऑक्सीन का स्थानांतरण सक्रिय तथा एक दिशीय होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे हम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इससे पहले दोस्त वीडियोस को आप अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ सके। आप सब लोग दोस्त तैयारी अपनी लगातार बनाए रखें। ग्रुप ई टू के लिए दोस्त यहाँ पे ध्यान दें, मैं आपको बताया हूँ मॉर्निंग में आपका मैथमेटिक्स वो भी दोस्त चलेगा, बहुत ही जल्द उसको भी स्टार्ट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन था दोस्त यहाँ पे, स्पर्श करने पर छुई मुई पौधों की पत्तियां क्यों मुरझा जाती है? तो उसका जो कारण है पर्णाधार का स्फीति दाब बदल जाता है, इसलिए स्पर्श करने पर छुई मुई के पौधे की पत्तियां जो है वो मुरझा जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे, वर्णात्मक पारगम्यता विशेषता है, तो किसकी विशेषता है? ये आपका प्लाज्मा झिल्ली की विशेषता है वर्णात्मक पारगम्यता। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेम तथा जेली को कवक एवं जीवाणुओं से बचाने हेतु किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो जीव द्रव्य संकुचन का सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। जेम तथा जेली के कवकों को एवं जीवाणुओं को बचाने हेतु किसका प्रयोग किया जाता है, कौन से सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो जीव द्रव्य संकुचन के सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में जल का प्रवाह किस प्रकार होता है? तो ये आपका विसरण दाब न्यूनता अर्थात डीपीडी द्वारा प्रवाह होता है। ठीक है, कोशिका में जो जल का प्रवाह होता है वो आपका विसरण दर न्यूनता द्वारा प्रवाह, प्रवाह होता है, या इसे हम डीपीडी द्वारा प्रवाह बोल सकते हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक जीवित कोशिका के जल चूषण बल को व्यस्त करते हैं, क्या व्यस्त करते हैं? विसरण दाब न्यूनता। किसके द्वारा?
व्यक्त करते हैं? वो आपका विसरण दाब न्यूनता अर्थात डीपीडी द्वारा व्यक्त करते हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब किसी पादप की कोशिका को अधिक सांद्र नमक के विलयन में रखा जाता है तो कोशिका में क्या होता है? तो कोशिका में वहां पे जीव द्रव्य संकुचन होता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे चलते हैं। एक एक क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे जल्दी जल्दी देखिए, क्योंकि दोस्त आपको टोटल मैंने क्या बताया, 500 प्लस का यहाँ पे टारगेट है। 500 पूरे हर एक चैप्टर से 500 क्वेश्चन आपको कराएंगे, मिनिमम 500 क्वेश्चन, ताकि दोस्त आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, आप उस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएँ। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, बल जो एक कोशिका की आकृति को बनाए रखता है तो उसका क्या नाम है? स्फीति दाब नाम है, टीपी नाम है। ऐसा बल जो कि कोशिका की आकृति को बनाए रखता है उसका नाम क्या है? स्फीति दाब नाम है, जिसे टीपी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, अंगूर सांद्र शर्करा के घोल में रखने पर सिकुड़ जाता है। क्यों सिकुड़ जाता है? क्योंकि यहाँ पे बहिःपरासरण के कारण सिकुड़ जाता है। ठीक है, अगर आप अंगूर को सांद्र शर्करा के घोल में रखेंगे तो अंगूर क्या होगा? सिकुड़ जाएगा। उसका जो रीजन होता है वो आपका बहिःपरासरण का रीजन होता है। बहिःपरासरण के कारण ही अंगूर जो होता है वो वहाँ पे सिकुड़ जाता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, पौधों के लिए उपयोगी मृदा जल है। तो मृदा जल क्या है? केशिका जल। ठीक है, पौधों के लिए जो उपयोगी मृदा जल है क्या है? केशिका जल। उसका नाम क्या है दोस्त? केशिका जल। अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, पौधों में अस्थायी मुरझाने का कारण क्या है? तो उसका जो कारण है पानी का वाष्पोत्सर्जन अधिक एवं अवशोषण कम। ठीक है, जो उसका पानी का अवशोषण है वो कम हो जाता है और वाष्पोत्सर्जन अधिक होने के कारण पौधों में अस्थायी मुरझाने की प्रक्रिया या मुरझा वहाँ वहाँ से दिखता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, म्लानी गुणांक क्या है? तो म्लानी गुणांक क्या है? स्थायी मुरझान के समय मृदा में उपस्थित जल की प्रतिशत मात्रा म्लानी गुणांक कहलाता है, वेल्टिंग कोफिशिएंट कहलाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, पौधों में जल अवशोषण सामान्यतः किस विधि द्वारा होता है? तो पौधों में जो जल का अवशोषण होता है सामान्यतः निष्क्रिय अवशोषण विधि द्वारा होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सामान्य मृदा जल की प्रतिशत मात्रा पाई जाती है, तो लगभग दोस्त यहाँ पे 25% मात्रा पाई जाती है सामान्य मृदा में। ठीक है, समानता जो मृदा में जल की प्रतिशत मात्रा 25% पाई जाती है, उसमें प्रति 25% जल पाया जाता है। अगले क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, मृदा के कणों में उपस्थित लवणों की संरचना में भाग लेता है, तो कौन सा भाग लेता है? वो आपका क्रिस्टलीय जल। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश की ओर बढ़ते हुए प्ररोह का मुड़ना क्या कहलाता है? ये आपका हीलियोट्रॉपिज्म कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्त? हीलियोट्रॉपिज्म कहलाता है। सूर्य के प्रकाश की ओर बढ़ते हुए प्ररोह का मुड़ना हीलियोट्रॉपिज्म कहलाता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसी आधार के चारों ओर मटर के प्रतान का लिपटना किसका अच्छा उदाहरण है? तो ये आपका स्पर्शानुवर्तन का एक उदाहरण है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, सनड्यू तथा वीनस फ्लाई ट्रैप कीटभक्षी पौधों में कौन सी गति होती है? तो इन सभी में स्पर्शानुकुंचनी गति होती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, पेड़ों की पत्तियों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? तो वो आपका क्लोरोफिल कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है दोस्त? क्लोरोफिल कहलाता है। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पादप वृद्धि अनुमापन के साथ किस भारतीय वैज्ञानिक का नाम जुड़ा है? तो किसका नाम जुड़ा है? जे सी बोस। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस पेड़ को अपनी वृद्धि के लिए सर्वाधिक मात्रा में जल की आवश्यकता होती है? वो आपका यूकेलिप्टस, जो कि बहुत ही लंबाई में पाया जाता है और इसमें वृद्धि के लिए सबसे अधिक मात्रा में जल की भी आवश्यकता होती है। उसका नाम क्या है दोस्त? यूकेलिप्टस। अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। सभी दोस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे चल रहे हैं, इसलिए आप एक एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यानपूर्वक समझिएगा और जिस भी स्टूडेंट को न समझ में आए, वीडियो एंड होने के बाद फिर से आप एक बार रिपीट आप वीडियोस को देखिएगा ताकि आपको सभी क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। एक से दो बार दोस्त आप देखेंगे तो आपको आसानी से सभी चीज़ें समझ में आ जाएगी, कंठस्थ हो जाएंगी, ताकि अगर आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन में रिवीजन करते हैं और वहाँ पे दोस्त आपका क्वेश्चन आता है तो आप एक बार दोस्त एक दो बार देखे रहेंगे तो आप वहाँ पे आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग किसमें करते हैं? तो ये आपका वृद्धि मापने में ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, पौधों में वृद्धि कब होती है? तो ये आपका जीवन पर्यंत वृद्धि होती है पौधों में। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, समय और आकार के संदर्भ में होने वाली वृद्धि को ग्राफ पर अंकित करने पर एस के आकार का वक्र बनता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम सिग्माइट वक्र कहते हैं। किसे दोस्त? उसे हम सिग्माइट वक्र के नाम से जानते हैं। फिर से आप क्वेश्चन देखिए, समय और आकार के संदर्भ में होने वाली वृद्धि को ग्राफ पर अंकित करने पर एस के आकार का वर्क वक्र बनता है और उस वक्र का क्या नाम है? सिग्माइट वक्र। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो सोडियम दोस्त आवश्यक नहीं है पौधों की लंबाई के वृद्धि के लिए। तो आज के लिए दोस्त बस इतना ही, मिलेंगे दोस्त हम नेक्स्ट क्लासेस में कुछ बेहतरीन यहाँ पे क्वेश्चनों के साथ। अभी दोस्त एक क्लासेस या दो क्लासेस इसी के और होंगे, उसके बाद आपका नया चैप्टर स्टार्ट होगा। बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्त टारगेट आपका कंप्लीट करना है। यहाँ पे टोटल आपको 500 तक क्वेश्चन बताएंगे ताकि आपका क्वेश्चन कहीं से भी बने, आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएँ। तो आशा करते हैं दोस्त आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ सके। धन्यवाद।